शोर इस दर्जा मचाने की ज़रूरत क्या है। ग रे ग रे स रे नि स ग म प म प ग म प नि द प म प ग म प नि स नि द नि द प म प म ग म ग रे स रे नि स ग म प। मेरी गज़ल लोग ज़्यादा तादाद में इसलिए सुनते हैं क्योंकि मैंने उसको बड़ा सिंप्लीफाई किया। सुनकार के बिना फनकार कुछ भी नहीं है। मैं भी हो सकता है कुछ रिकॉर्ड करूँ इनके स्टूडियो में।
आज हमारे साथ जुड़ चुके हैं कुमार सत्यम। तो चलिए जानते हैं, आज वो आए हैं, बड़े भाई मानते हैं खेसारी जी को, तो चलिए जानते हैं कितनी खुशी हुई है जब उनके बड़े भाई इतना बड़ा काम कर लिया है उन्होंने, तो जानते।
बड़ी खुशी की बात है कि उनका एक नए स्टूडियो का ये इनाग्रेशन है और उन्होंने मुझे बुलाया है, तो इतने अच्छे लोगों से मुलाकात और आप लोगों से भी मुलाकात हो रही है, तो बहुत अच्छा लग रहा है ये देख के कि इन फ्यूचर मैं भी हो सकता है कुछ रिकॉर्ड करूँ इनके स्टूडियो में। तो एक बड़ी खुशी की बात है कि अगर आपके घर से आपका भाई आपके राज्य से कोई इतनी तरक्की करता है और इतना आगे बढ़ता है तो मज़ा आता है।
और इसी के साथ स्टूडियो ओपन हो चुका है और आपका कोलैब देखने मिलेगा खेसारी जी के साथ।
डेफिनेटली मिलेगा, क्योंकि बहुत दिन से हम लोग प्लान भी कर रहे हैं और आ, देखते हैं इन फ्यूचर कुछ ना कुछ तो अच्छा होना ही है।
और आपके गानों के बारे में बात करें तो कितना और नए नए गाने आने वाले हैं और इसी के साथ जो आपकी जर्नी थी वो कैसी रही?
Journey has been really good और uh, मतलब कि गाने तो खैर बहुत आने वाले हैं, गज़लें हैं, चूँकि मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ गाना और उसी से लोग जानते भी हैं मुझे, तो गज़लें मैं रिसेंटली मे बी अगस्त तक दो तीन गज़लें मेरी लॉन्च होने वाली हैं। जी।
और you know ये लैंग्वेज में uh, लोगों के दिल में उतरना और uh, सबको काफ़ी पसंद आता है, uh, सब लोग बहुत देखते हैं, लेकिन uh, क्या कहना चाहेंगे जो हिंदी लैंग्वेज के लोग रहते हैं उनको थोड़ा समझना और वो समझाना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, तो आप कोशिश करते हैं उसके हिंदी लैंग्वेज में भी कुछ बनाओ या यही एक्सेंट में रखूं?
देखिए, मैं गज़लें तो यूजुअली मैं हिंदी और उर्दू ही यूज़ करता हूँ और ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा एक टफ वर्ड्स जिसको बोलते हैं ना, जो कि वोकेबलरी लोगों को नहीं समझ आती है, तो मैंने क्या किया कि मेरी गज़ल लोग ज़्यादा तादाद में इसलिए सुनते हैं क्योंकि मैंने उसको बड़ा सिंप्लीफाई किया है ना, कि अगर निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए हैं लेकिन, तो आम लोगों में ये नहीं पहुंचेगा कि ये क्या है निकलना, तो सीधी सी बात है उसी को अब सिंप्लीफाई कर दिया मैंने कि जैसे कोई ये गज़ल आपको मैं बताऊं कि शोर इस दर्जा मचाने की ज़रूरत क्या है और घर के झगड़े में ज़माने की ज़रूरत क्या है। तो आ, मैंने गज़ल को थोड़ा सिंप्लीफाई किया, यही रीज़न है कि वर्ल्ड वाइड काफ़ी ऑडियंस बनी और लोगों का प्यार मिला।
तो वही ऑडियंस के लिए कोई एक गज़ल पेश कर दीजिए।
प ब म ब ग म प नि द प द म प ग स रे रे ने स ग म प प, शोर इस दर्जा मचाने की ज़रूरत क्या है, शोर इस दर्जा मचाने की ज़रूरत क्या है, हो घर के झगड़े में ज़माने की ज़रूरत क्या है, शोर इस दर्जा मचाने की ज़रूरत क्या है। ग रे ग रे स रे नि स ग म प म प ग म प नि द प म प ग म प नि स नि द नि द प म प म ग म ग रे स रे नि स ग म प। Thank you.
काफ़ी खूबसूरत और आई होप ऑडियंस जो है बेताब रहेगी, अगस्त मंथ का इंतज़ार करेगी। और प्लीज़ ऑडियंस को क्या कहेंगे?
Do watch और अपना प्यार दें, आशीर्वाद दें और अच्छी चीज़ों को सुनें। आ, मुझे इतना सुना है, आप लोगों ने इतना प्यार दिया है, आगे भी ऐसा ही बनाए रखें। आप लोगों के बिना कोई भी एक आर्टिस्ट, सुनकार के बिना फनकार कुछ भी नहीं है। Thank you so much.